हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सब लोग? I hope कि सब आप लोग ठीक होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। तो आज के सेशन में हम आपको जो सॉल्यूशन चैप्टर है उसके इंपॉर्टेंट mcq आज के सेशन में आपको कराने वाले हैं। देखिए जो ये जो चैप्टर है टर्म फर्स्ट में आ रहा है और इसके बाद हमने सॉलिड स्टेट का ऑलरेडी अपलोडेड कर दिया है, तो जिसने वो वीडियो नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, एक बार आप लोग जरूर देख लीजिएगा। इसके बाद जो भी अभी आपके इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं उनके mcq की सीरीज आपके लिए इस चैनल पर डेली टू डेली अपलोड होती रहेगी। ठीक है, चलिए चलते हैं आज के सेशन में जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है mcq का, सबसे most important question, the concentration term independent of temperature is. ठीक है ना, यानी इनमें से ऐसा कौन सा कंसंट्रेशन टर्म्स है जो टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट है, यानी जो टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं करता है। तो भाई आप लोग एक चीज ध्यान रखिएगा कि जो मोलैलिटी है भाई, कौन सा ऑप्शन, मोलैलिटी। मोलैलिटी का आपका ऐसा टर्म्स है जो आपके टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं करता है। ठीक है ना, आप चाहे आपका टेम्परेचर चेंज हो या बढ़े या फिर डिक्रीज हो या फिर इंक्रीज हो, भाई मोलैलिटी पर कोई भी टेम्परेचर का इफेक्ट आपका नहीं पड़ता है। अगर हम बात करते हैं मोलैलिटी की, तो मोलैलिटी क्या है, ये टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। ठीक है, चलिए नॉर्मलिटी भी आपका सेम टू सेम है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, it is a very important question, इसको देखेंगे भाई क्या बोला है, the colligative properties of a, of a solute है बच्चों ये, ठीक है ना, डाइल्यूट नहीं बच्चों, solute of a solute solution depends upon. आपको बताया था ना बेटा कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, ऐसी प्रॉपर्टीज जो number of particles of solute पर डिपेंड करती हैं और ना कि नेचर ऑफ सॉल्यूट पे वो डिपेंड नहीं करती हैं। ठीक है ना, तो ऐसी प्रॉपर्टीज अगर किसी सॉल्यूशन की है तो हम उनको बोलते हैं कि ये क्या है, इसकी कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज है। तो एक ऐसी प्रॉपर्टीज जो डिपेंड करती है number of particles of the solute, उसको क्या बोलेंगे, कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज। तो भाई यहाँ पे चेक करो, the nature of the solute बेटा बिल्कुल नहीं करती है, the nature of the solvent बिल्कुल नहीं करता है, the number of particles of solute yes of course इस पर डिपेंड करता है। तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा, option number third is the right answer of the given questions. Clear है ना, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, constant boiling mixtures are called. इतना इंपॉर्टेंट, क्या बोलते हैं उसको, एजियोट्रोप्स कहते हैं भाई। सबसे सबसे सिंपल है क्वेश्चन ना, एजियोट्रोप्स। ठीक है, आइडियल सॉल्यूशन क्या होता है बेटा, जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करते हैं। ठीक है ना, जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करेंगे उनको नॉन आइडियल कहेंगे। लेकिन इसके साथ साथ और भी कंडीशंस हैं कि कौन सा सॉल्यूशन कौन कब आइडियल होगा। ठीक है, और भी सारी कंडीशंस हैं, अभी आप आगे पढ़ेंगे। क्लियर है, चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर जो आपका फोर्थ है वो क्या बोलता है, ध्यान से देखिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या है, the molarity of pure water is. Pure water की मोलरिटी कितनी होती है भाई, 55 पॉइंट बच्चों 5 होती है सर। ठीक है, याद रखिएगा भाई, कैसे आया देखो 55.5, सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, मोल्स कैलकुलेट करेंगे। क्या निकालेंगे बच्चों, मोल्स ऑफ वाटर, ठीक है ना। तो देखो मोल्स ऑफ वाटर कैलकुलेट करने के लिए क्या करते हैं भाई, mass of water upon molar mass of water. तो बेटा देखो ना, मोल, देखो मोलरिटी बोला है ना, क्या निकालना है मैं, मोलैलिटी। हमें फाइंड आउट क्या करना है भाई, मोलैलिटी फाइंड आउट करनी है प्योर वाटर, प्योर वाटर की ना। तो भाई देखो अगर मोलैलिटी की बात करते हैं तो मोलैलिटी को हम क्या लिखते हैं, आपको पता होगा ना, मोल पर केजी, मोल पर केजी, या फिर आप इसको बोलो 1000 ग्राम, ठीक है ना। तो यहां पर आपको इस क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया है कि वाटर का मास कितना है या फिर इसका वॉल्यूम कितना है, कुछ चीजें भी गिवन नहीं है, सीधे हमसे क्वेश्चन पूछा है। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना है, जो आप उसका मास लोगे, ठीक है ना। देखो टोटल वाटर कितना है भाई, 1 केजी होगा यानी 1000 ग्राम, तो मास कितना हो जाएगा यहाँ पर 1000 ग्राम ले लोगे अपॉन, ठीक है बेटा, वाटर का जो आपका मोलर मास होता है वो आपका कितना होता है, 18 होता है। तो भाई यहां पर आपने क्या कर लिया, 18 कर लिया। जब डिवाइड करोगे तो आ जाएगा 55.5 समथिंग ऐसा आएगा, ठीक है। आगे देखिए, अगर नेक्स्ट आप चेक करेंगे बेटा तो आपको एक, हाँ, आप, आपने ये कैलकुलेट कर लिया है। देन आपको क्या कैलकुलेट करना है बच्चों, आपको मोलैलिटी निकालनी है। क्या निकालनी है भाई, मोलैलिटी। और मोलैलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, number of moles of solute, number of moles of solute भाई, ठीक है, मोल्स ऑफ सॉल्यूट लिख सकते हो, upon total mass of solvent, total mass of solvent in gram, और इनटू यहां पर आ जाता है 1000। क्लियर? तो बेटा देखो यहां पर number of moles of solute कितने हैं भाई, अभी आपने कैलकुलेट कर लिया 55.5, ठीक है। तो बेटा ये तो आपको इसको ऐसी कैसी रख दो 55.5, ठीक है। नीचे क्या है, हाँ नीचे आपका 55.5 आ गया total mass of the solvent, ये तो आपका 1000 था, मैं बताए थे ना आपको पहले थोड़ी देर पहले, ठीक है ना। वाटर का मास, ठीक है, सॉल्वेंट क्या है पर वाटर ही तो है ना। चलिए इनटू क्या हो जाएगा यहाँ पर 1000 भाई, 1000 से 1000 गया, कितना आ गया 55.5 मोल। ऐसे इसका आंसर करना है, क्लियर है। चलिए तो बेटा देखो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन ना आप जब, अ, स्कूल में अपने प्रैक्टिकल करते हो तो बेटा जब एग्जामिनर आता है ना तो वो यही क्वेश्चन पूछता है। तो बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हैं, सर कैसे इसको सॉल्व करना है, सर इसमें तो कुछ दिया ही नहीं है ना मास दिया है ना कुछ दिया है। तो बेटा इस तरीके का जो क्वेश्चन होता है इसको इस तरीके से सॉल्व करना होता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, the mole.
Fraction of solute in 2.5 ml aqueous solution is, ठीक है बेटा, इसका मोल फ्रैक्शन आपको बच्चों पूछा है। तो भाई अगर मोल फ्रैक्शन निकालना है तो आपको पता होना चाहिए बेटा कि वाटर के मोल्स और किसके मोल्स, देखो दो कंपोनेंट है यहाँ पर, है ना। सॉल्यूट का तो मोल फ्रैक्शन आपको गिवन है, कितना है भाई, 2.5 है। चलो भाई देखो मोल फ्रैक्शन ऑफ, ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स तो सॉल्यूट के दे रखे ना, mole fraction of solute in 2.5 M aqueous solution is, ठीक है भाई मोल फ्रैक्शन निकालना है किसमें, 2.5 एम में। तो बेटा देखो इसका तो आपको मोल्स दिया है, किसका, मोल्स ऑफ सॉल्यूट गिवन है भाई, कितना गिवन है, 2.5, क्लियर। अच्छा अब आप क्या निकालोगे यहां पर, एक्वा सॉल्यूशन बोला है तो यानी वाटर के मोल, ठीक है, तो यहां पर लिखोगे moles of water, moles of water लिख देंगे यहां पे, जस्ट एक, एक मिनट बेटा, ठीक है बेटा। तो मोल्स ऑफ वाटर कितने हो जाएंगे यहां से, अभी तो हमने कैलकुलेट किया था ना, 55.5 आया था, ठीक है, 1000 अपॉन, ठीक है, 18 कर रहा था तो ये आया था। तो भाई आपको मोल फ्रैक्शन निकालना है, क्या निकालना है, mole fraction, mole fraction of किसका निकालना है, सॉल्यूट का, ठीक है, दी मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट, तो क्या हो जाएगा, moles of solute, moles of solute plus moles of water, ठीक है, सॉरी यहां पर नहीं लिखोगे आप प्लस, एक मिनट रुक जाइए, वो just 1 minute. Moles of solute, देखो जिसका मोल फ्रैक्शन आपको निकालना है ना बच्चों, उसको आपको क्या करना है, ऊपर रख लेना है, ठीक है ना। अब देखो हमें सॉल्यूट का निकालना है तो उसको आपको नीचे रख लेना है, सॉरी ऊपर रख लेना है, ठीक है। अब नीचे क्या जाएगा, moles of solute plus moles of solvent, यानी आपका सॉल्वेंट क्या है यहां पर, वाटर है, ठीक है। तो बेटा जब आपने वैल्यू रखी तो देखो कितना आएगा, equal to moles of solute, already question में गिवन है 2.5, एंड देन आपका moles of solute 2.5, then moles of solvent यानी वाटर कितना है 55.5, ठीक है बच्चों। इसे जब आप सॉल्व कर लोगे तो बेटा आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी 0.043 आ जाएगा। क्लियर है? तो ऐसे आपको ये क्वेश्चन करना है जो कि बहुत ज्यादा आपके लिए इजी है भाई, कोई क्वेश्चन टफ नहीं है, देखो इतना इजी क्वेश्चन है। क्लियर है ना? तो बेटा मोल फ्रैक्शन को आप ऐसे कैलकुलेट करोगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, Which pair will not form an ideal solution? ऐसा इनमें से कौन सा पेयर है बच्चों जो आइडियल सॉल्यूशन को नहीं बनाएगा? अगर आप लोग इसको थोड़ा ध्यान से देखेंगे ना तो बच्चों देखो, ध्यान से देखो भाई कैसे पता करेंगे हम। देखो पहला ऑप्शन देखते हैं C two H five B R, C two H five B R यानी ये एल्काइल ग्रुप लगा है और ये हेलो एल्केन है भाई ना, आपका ये हेलोजन है, ये एल्काइल ग्रुप है और ये आपका हेलोजन है। क्लियर? तो बेटा सेम सेम है ना, तो बेटा ये तो आपका आइडियल सॉल्यूशन बनाएगा। क्लियर है? सेकंड ऑप्शन चेक करते हैं बेटा, देखो C six H five B R benzene, ठीक है, उस पर क्या लगा हेलोजन, सी सिक्स एच फाइव यानी ये भी बेंजीन है और उस पर क्या लगा आयोडीन, यानी भाई कहने का मतलब ए आर एक्स और ये भी आपका जो कंपाउंड है वो भी ए आर एक्स टाइप का कंपाउंड है, तो ये भी आपका क्या बनाएगा, आपका आइडियल सॉल्यूशन फॉर्म करेगा। क्लियर है? तीसरा ऑप्शन चेक करो, सी सिक्स एच सिक्स लिखा यानी आपका बेंजीन है, दैट इज बेंजीन। और फोर्थ ऑप्शन चेक करो C six H five C S three, भाई देखो ना यहां पर भी आपका क्या लगा है बच्चों, बेंजीन लगा, बेंजीन पर आपका एक सी एस थ्री लगा दिया ना, टॉलविन है भाई, ये क्या है बच्चों, टॉलविन। ठीक है, तो बेटा देखो यहां पर सारी सी सिक्स एच सिक्स बोला, ये बेंजीन है और ये बेंजीन पे टॉलविन लगा, तो ये भी, ये दोनों भी तो सेम है ना, इनमें भी तो कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है। ठीक है, तो यानी ये बेंजीन की कैटेगरी में आ गए, एक एरोमेटिक तो एक, ठीक है, दोनों ही एरोमेटिक कैटेगरी में आ गए, कहने का मतलब ये है। ठीक है बच्चों, अब ऑप्शन नंबर डी को आप थोड़ा चेक करो भाई। ऑप्शन अगर आप डी को देखते हो तो C two H five I बोला है। ठीक है बेटा, तो ये तो आपका हो गया हेलो एल्कीन। क्लियर? अच्छा, इसके साथ जो ऑप्शन दे रखा है C two H five O H, तो बेटा देखो बिल्कुल डिफरेंट हो गया है आर ओ एच। कहां यहां पर आपका हेलोजन था, ठीक है, और यहां पर आप देखो आपका फंक्शनल ग्रुप आ गया है। फंक्शनल ग्रुप कौन सा वाला, अल्कोहल वाला। तो बेटा देखो बिल्कुल डिफरेंट हो गया है, इसीलिए क्या होगा कि ये जो है भाई बिल्कुल डिफरेंट है, तो ये आपका आइडियल सॉल्यूशन नहीं फॉर्म करेगा। क्लियर? तो बेटा आपको ऐसे पहचानना, जैसे अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया कि कैसे आप पहचानोगे, और हो सकता है अगर आप याद करना चाहो तो इसको याद भी कर लो, वो भी अच्छा है, लेकिन आप रटना नहीं चाहते हो किसी चीज को, समझना चाहते हो बच्चों, तो आपको इस तरीके से उसको समझना है भाई। ठीक है, दोनों सेम सेम होंगे तो आइडियल सॉल्यूशन देंगे, लेकिन अगर डिफरेंट हो गए तो भाई आइडियल सॉल्यूशन वो नहीं देंगे। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोलता है भाई, देखो the osmotic pressure of 0.2 molar solution of urea at 27 degree Celsius. Okay बच्चों, तो बेटा देखो ऑस्मोटिक प्रेशर बोला है ना, ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। तो भाई ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला होता है pi equal to C R T, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला होता है। अब आपको ऑस्मोटिक प्रेशर निकालना है, सी आपको ऑलरेडी गिवन है कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है, ठीक है, क्या दिया रखा बेटा, 0.2 मोलर दे रखा है, क्या दिया है 0.2 रख दिया, इनटू आर, आर की वैल्यू गैस कांस्टेंट है आपका यहां पर, और इसकी वैल्यू भी आपको ऑलरेडी गिवन है, तो वैल्यू रख लीजिए 0.2 जीरो एट टू, ठीक है, ये रख लिया इंटू टी भाई ना, टी क्या है 27 डिग्री सेल्सियस बोला है भाई। 27 डिग्री सेल्सियस को बेटा यहां पर जो टेम्परेचर है ना बच्चों, उसको पहले आप केल्विन में कन्वर्ट करोगे, जब केल्विन में कन्वर्ट कर लोगे देन आप यहां पर वैल्यू रखोगे, ठीक है। तो 27 डिग्री सेल्सियस बोला है तो बेटा इसको अगर केल्विन में कन्वर्ट करते हैं तो ये होता है 300 केल्विन, ठीक है ना। 273 प्लस 27 कर दोगे तो बेटा 300 केल्विन ही आएगा, समझ रहे हो। तो भाई यहां पर आपने क्या रख दिया, 300 यहां पर टेम्परेचर रख दिया है। और जब आप यहां पर 300 केल्विन टेम्परेचर रखते हैं और उसको सॉल्व करते हैं तो बच्चों आपके पास आंसर फर्स्ट आने वाला है 4.9, शायद आपके पास इसका आंसर आ जाएगा। That is right answer, 4.92 atmospheric temperature, ठीक है। तो बेटा अगर आपका इससे क्वेश्चन आएगा तो आपको इस तरीके से उसको सॉल्व करना होता है, क्लियर है ना। देखो बेटा कभी-कभी ना ये जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स यहां पर दिया है, यानी दैट इज कॉल्ड मोलैलिटी, ये आपको गिवन नहीं होती है, तो उस केस में क्या करोगे, पहले इसको फाइंड आउट करोगे, ठीक है ना। उसके लिए आपको देगा कि भाई सॉल्यूट का मास इतना है, इसका सॉल्वेंट का मास इतना है, तो ये सारी चीजें आपको गिवन होंगी पहले से ही। तो आपको क्या करना है, देन पहले एम निकालना है, ये सी कैलकुलेट करना है। जब सी कैलकुलेट कर लिए फॉर्मूले में रखो, फटाफट से आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बहुत सिंपल होता है, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो बेटा देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, it is a very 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 important question, थोड़ा सा वेट करिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है भाई, देखो the number of moles of NaCl in 3 litres of 3M solution, ठीक है भाई। देखो बोला है कि नंबर ऑफ मोल्स निकालने हैं NaCl के, किसमें निकालने हैं, 3 लीटर ऑफ 3M सॉल्यूशन में, ठीक है बेटा। तो ध्यान से देखो, एक लीटर में जो NaCl के मोल्स हैं वो कितने हैं भाई, 3 है। सिंपल सी बात है कि 3M सॉल्यूशन बोला है, इसका मतलब क्या है कि अगर एक लीटर में NaCl के जो मोल्स हैं वो कितने हैं, 3 मोल हैं, तो भाई 3 लीटर में कितने हो जाएंगे, 3 इंटू थ्री कितना हो जाएगा बच्चों, 9 हो जाएगा सर। क्या हो जाएगा बच्चों, 9 मोल। तो भाई कौन सा ऑप्शन है ऐसा, ऑप्शन नंबर सी, ये आपका करेक्ट जवाब है, बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल इसका राइट आंसर है। तो इस तरीके का क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके पिछले साल के पेपर में आया भी था, तो वहीं से उठाया गया है ताकि आपको इन क्वेश्चन की ज्यादा से ज्यादा बच्चों प्रैक्टिस हो। आप ये मत समझना कि आपके एमसीक्यू में न्यूमेरिकल नहीं आएगा, बेटा बिल्कुल आएगा, इसी तरीके से आएगा। तो आपको पहले सॉल्व करना होगा, किसी भी ऑप्शन पर आप ऐसे ही टेक नहीं कर सकते हैं, समझ रहे हैं बात को। तो पहले आपको क्या करना है, उसको अच्छे से सॉल्व करना है, देन सॉल्व कर लिया तो उसके बाद उसका आंसर देना है, ठीक है ना। क्योंकि अगर ऐसा करोगे तो बेटा किसी भी ऑप्शन पर टिक करके आ जाओगे तो भाई तुम्हारे ही मार्क्स कटेंगे, ठीक है। पहले सॉल्व करना सीखो, इससे आपकी प्रैक्टिस और अच्छी हो जाएगी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं भाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ठीक है बेटा, ये क्या, ये हाँ बेटा ये बोर नहीं है, ये दोज होगा भाई, ये बोर नहीं है बच्चों, दोज हो सकता है, थोड़ा मिस्टेक हुआ है। Those solutes which do not undergo any association और dissociation in a solute want of factor I will be, बच्चों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। तो वही बोला है कि ऐसे सॉल्यूट जो डिपेंड नहीं करते हैं, ठीक है, एसोसिएशन यानी जो डिसोसिएशन को यहां पर नहीं देते हैं, ठीक है, इन ए सॉल्यूट, उसका जो वांट ऑफ फैक्टर होता है प्यारे बच्चों विल बी क्या होता है बच्चों, तीसरा ऑप्शन होता है भाई, will be equal to 1 होता है, यानी यहां पर जो आई की वैल्यू होती है ना बच्चों वो 1 होती है। इस कंडीशन में ना तो आपका एसोसिएशन होता है सॉल्यूट का और ना ही यहां पर डिसोसिएशन होता है सॉल्यूट का। अगर आपने ये टॉपिक वांट ऑफ फैक्टर अच्छे से पढ़ा होगा तो भाई आपको ये चीजें हमेशा आनी चाहिए, समझ रहे हो ना, बिल्कुल बेसिक से है ये आपका, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Which of the following 0.1 m aqueous solution is likely to have the highest boiling point? ठीक है, इनमें से बोला है कि कौन सा ऐसा सॉल्यूशन है जिसका हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट है भाई। तो याद रखना बच्चों, सोडियम सल्फेट एक ऐसा कंपाउंड है जिसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे हाईएस्ट होता है। कब? जब उसकी मोलरिटी 0.1 m होती है तब। क्लियर है? तो बेटा देखो कुछ तो क्वेश्चन ऐसे हैं ना कि भाई चुटकियों में सॉल्व हो जाएंगे, और ये आपको जब मैंने टॉपिक पढ़ाया था ना बच्चों तो वहां पर भी आपको एक्सप्लेन किया था, अगर आप लोगों को याद हो तो। ठीक है, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आइसोटोनिक सॉल्यूशंस हैव, एक होता है आइसोबारिक, एक होता है आइसो को आपका ये आइसोटोनिक। ठीक है बेटा, देखो आइसो का मतलब ही पता चल रहा है भाई, आइसो मतलब सेम, आइसो का मतलब सेम, टोनिक का मतलब हो गया बच्चों यहां पर ऑस्मोटिक प्रेशर, क्या हो गया? ऑस्मोटिक प्रेशर। तो ऐसे दो सॉल्यूशन जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर इक्वल होता है, सेम होता है, दैट इज कॉल्ड आइसोटोनिक। क्या बोलेंगे उनको? आइसोटोनिक। तो यानी यहां पर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा भाई। कौन सा? डी इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही एक आपका आइसोबारिक होता है, एक आइसोकोरिक होता है। ठीक है, दो सॉल्यूशन में से जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा होता है, ठीक है, या फिर दो सॉल्यूशन में जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर कम होता है, तो इस तरह की भी आपके पास क्या होता है बच्चों, सॉल्यूशंस होते हैं। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following concentration concentration of solute depends on temperature, यानी इनमें से ऐसा कौन सा कंसंट्रेशन टर्म्स है जो सॉल्यूट पर डिपेंड करता है भाई। तो बेटा आपको याद होना चाहिए, अभी थोड़ी देर पहले बताया था ना, फर्स्ट क्वेश्चन जो आया था, मोलैलिटी तो डिपेंड नहीं करती है बेटा। यहां पर अगर आप देखेंगे ना तो ये तो डिपेंड नहीं करता, ठीक है, मोलैलिटी डिपेंड करती है, सॉरी, ठीक है बच्चों एक मिनट रुकिए, मोलैलिटी नहीं, इस option number B right, molarity जो होती है भाई वो टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, याद रखिएगा, ठीक है ना। मोलैरिटी क्या होती है बेटा, टेम्परेचर पर डिपेंड करती है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितनी बार रिपीट हो चुका है, अच्छे से इसको याद कर लो भाई, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखिए एक मिनट, हम्म, क्लियर है ना बच्चों, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट आगे चलिए, अब अगला क्वेश्चन है, देखिए इसको थर्टीन क्वेश्चन नंबर। यहां पर आपसे क्या बोला है, two solutions A and B are separated by a semi permeable membrane, if the solvent flows, uh, from A to B then, यानी जो आपका सॉल्वेंट है वो ए से बी की ओर फ्लो हो रहा है भाई, ठीक है। तो भाई ध्यान से देखो, अब ऑप्शन क्या बोला है, A is more concentration than B. देखो बेटा अगर ए बी से ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड होगा, चलो पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं, A is less concentrated than B, option number C, both A and R, both A and B are of same concentration, option number D, both A and B get diluted. ठीक है बेटा, देखो ध्यान से सुनिएगा कि आपके पास दो सॉल्यूशन है भाई, ए और बी है, और ए जो हो रहा है वो बी की ओर फ्लो हो रहा है, ऐसा आपको क्वेश्चन में बोला गया है। अब आपसे यह बोला गया है कि भाई बताइए कि कॉन्सेंट्रेशन किसका ज्यादा होगा, क्या ए का कॉन्सेंट्रेशन कम होगा बी से, या फिर बी का कॉन्सेंट्रेशन ए के बराबर होगा, या फिर उससे ज्यादा होगा। तो बेटा ध्यान से सुनो, जिसका कॉन्सेंट्रेशन कम होगा ना प्यारे बच्चों, वही तो फ्लो होगा ना, समझ रहे हैं इस चीज को। कोई चीज आपकी बेटा एक ऐसा सॉल्यूशन जिसमें आपका अमाउंट ऑफ सॉल्यूट क्या है बहुत कम होगा, तो सॉल्यूशन पतला होगा, तो क्या होगा भाई, जल्दी फ्लो भी तो हो सकता है ना, ठीक है। अब जिसमें अमाउंट ऑफ सॉल्यूट ज्यादा है मतलब क्या है कि वो सॉल्यूशन पतला नहीं है, ठीक है, क्या वो फिर फ्लो होगा, नहीं हो सकता ना। तो बेटा यानी इसका आंसर क्या हुआ कि ए अगर बी की ओर फ्लो हो रहा है तो इसका मतलब क्या है कि भाई जो आपका ए है इसका जो आपका कॉन्सेंट्रेशन होगा भाई वो क्या होगा, लेस देन होगा बी। क्या होगा बच्चों, लेस देन बी होगा, तभी तो फ्लो होगा ना। अगर कम नहीं होगा तो भाई कैसे फ्लो हो जाएगा। देखो ना, लेस देन का मतलब क्या भाई, ठीक है, कॉन्सेंट्रेशन मतलब कि ए में जो आपका अमाउंट ऑफ सॉल्यूट है वो कम है in comparison of B, clear. तो बेटा यानी option number A is less concentrated than B, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो भाई देखिए ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम आते हैं, देखिए तो कितना सिंपल है भाई, ठीक है। चलो भाई आगे क्वेश्चन, अगले वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए Question number 14, the higher altitude the boiling point of water decreases because. अब जैसे जैसे हम क्या करते हैं ना, ऊंचाई की ओर जाते हैं भाई, तो होता क्या है कि जो आपका बॉइलिंग पॉइंट होता है वाटर का वो डिक्रीज होता है। वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, घट जाएगा। क्यों होता है? क्योंकि बच्चों वहाँ पर ना लो, लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है भाई, ठीक है ना, लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है भाई ऊपर को जाने पर। तो देखो जैसे जैसे आप ऊपर को जाओगे तो आपका जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो बहुत ज्यादा लो होता जाएगा। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि जो आपका बॉइलिंग पॉइंट है वो भी क्या हो जाएगा बच्चों, कम हो जाएगा, डिक्रीज होगा। तो यानी कौन सा इसका आंसर है, the atmospheric pressure is low, option number first. इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। क्लियर है ना? देखिए इतना सिंपल तो क्वेश्चन है, बताइए कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। चलो भाई अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। Next question, question number 15, maximum amount of solid solute that can be dissolved in a given amount of a liquid solvent does not depend upon. किस पर डिपेंड नहीं करता है? तो बेटा देखो टेम्परेचर पर तो डिपेंड करता है, ये आप लोगों को भी पता है। सॉल्यूट अगर ठंडे पानी में डालोगे तो बेटा इतनी इजीली वो नहीं घुलता है। अगर आप उसका टेम्परेचर बढ़ा दोगे यानी उसको हीट प्रोवाइड करोगे तो बच्चों जल्दी से घुल जाएगा, यानी डिपेंड करता है ना, यस। तो बेटा टेम्परेचर पर तो डिपेंड करता है, हमने जल्दी से बता दिया है। अब आती है बात नेचर ऑफ सॉल्यूट पे। एक आप NaCl ले लो और एक आप शुगर ले लो भाई, दोनों को आप सॉल्यूशन में ऐड करो। अगर आप शुगर को ऐड करोगे तो भाई वो जल्दी घुल जाएगा, अगर आप सॉरी अगर आप सॉल्ट को ऐड करोगे तो वो जल्दी घुल जाएगा, अगर आप शुगर को ऐड करोगे तो वो टाइम लेगा। तो यानी नेचर पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। तो यानी ऑप्शन नंबर सी भी सही है। अच्छा nature of solvent, of course nature of solvent पे भी डिपेंड करता है। आप शहद में अगर NaCl को मिक्स करोगे तो क्या वो घुल जाएगा? नहीं घुलेगा। अगर आप वाटर में NaCl को मिक्स कर रहे हो तो जल्दी किसमें घुलेगा भाई, किसमें घुलेगा? आपके वाटर में घुलेगा। तो डिपेंड करता है ना नेचर पे, यस। आप कौन सा ऑप्शन बच गया? प्रेशर पे भाई, प्रेशर पे डिपेंड नहीं करता है, यानी option number A elimination method से देखोगे तो ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। क्लियर है ना? देखिए कितना सिंपल है भाई, थोड़ा सा सोचने की जरूरत ही नहीं ज्यादा, समझ रहे हैं मेरी बात को? यस। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोलते हैं, question number 16, low concentration of O2 in the blood of people living at high altitude is due to. Same question आ चुका है, ठीक है भाई। देखो जैसे जैसे ऊपर की ओर जाते हो हाई एल्टीट्यूड पे क्या होता है कि जो कंसंट्रेशन हो जाएगा ऑक्सीजन का वो कम हो जाता है भाई। क्यों होता है? क्योंकि आपका एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर होता है वो कम होता है। अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि जैसे जैसे ऊपर को जाओगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो हो जाएगा वो डिक्रीज होता जाता है। तो यानी यहाँ पर इसका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
देखिए the units of ebullioscopic constant is, sir सबसे पहली बात इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट क्या होता है बेटा? इसको बोलते हैं मोलल एलिवेशन कांस्टेंट। क्या बोलते हैं बच्चों? Molal elevation constant is also known as ebullioscopic constant. ठीक है, अब इसकी यूनिट क्या होती है? केल्विन किलोग्राम पर मोल इसकी यूनिट होती है। क्या होती है भाई? केल्विन किलोग्राम पर मोल। याद रखिएगा, एक आपका क्रायोस्कोपिक, ये क्रायोस्कोपिक, ठीक है, उसको मोलल क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट बोलते हैं। अभी आप पढ़ोगे ये इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट है, इसके बाद आएगा क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। ठीक है बच्चों, तो उसको हम बोलते हैं मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट है वो होता है, समझ रहे हो। इसके बाद आएगा उसको के एफ से डिनोट किया जाता है, के एफ, ठीक है, क्रायोस्कोपिक बोलते हैं उसको। ठीक है, चलिए भाई अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई, देखो molar solution means, molar solution means, molar का मतलब मोलरिटी। हाँ सिंपल सी बात है, अगर मोलर बोलेगा तो मोलरिटी लिखोगे भाई, और अगर मोलल बोलेगा, अगर ये बोलता है मोलल, तो बच्चों अगर मोलल बोलना है ना तो इसका मतलब है मोलैलिटी। ठीक है, मोलल बोला तो मोलैलिटी, ठीक है, और अगर मोलर बोला तो मोलरिटी। मोलरिटी का मतलब मोल पर लीटर बोलो, मोलैलिटी का मतलब मोल पर केजी बोलो। ठीक है, अच्छा लीटर यहां पे क्या होता है बच्चों? सॉल्यूशन। ठीक है ना, यहां पर जो हम वन लीटर क्या लिखते हैं? सॉल्यूशन। यहां पर हम one KG of solvent note करते हैं। ये आपको पहले डिफरेंस पता होना चाहिए मोलरिटी एंड मोललिटी में। ठीक है, अब यहां पर देखो, अब देखो कि, आ, लीटर बोला है यानी वन थाउजेंड एम एल भी हम बोल सकते हैं, चलिए ठीक है, और यहां पर वन थाउजेंड केजी भी हम कह सकते हैं। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है? Molar solution means one mole of solute present in one mole of solute present in one litre of solution, it is known as molarity. क्या बोलेंगे उसको? मोलरिटी बोलेंगे, यानी one litre of solution. Option number D इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा भाई। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन आया है, डेफिनेशन से ही क्वेश्चन बना दिए है आपकी। क्लियर है? ठीक है, तो ये इसका क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। देखिए next question, increasing the temperature of an aqueous solution will cause. ठीक है, अगर टेम्परेचर बढ़ाते हैं एक्वस सॉल्यूशन का तो भाई होगा क्या? ठीक है, तो देखो क्या डिक्रीज इन मोलैलिटी, बेटा थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि मोलैलिटी का टेम्परेचर पे तो कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ता, ठीक है, इंडिपेंडेंट वो होती है, तो ऑप्शन नंबर ए तो हो नहीं सकता।
क्लियर? अच्छा, दूसरा सेकंड पॉइंट देखें, decrease in molarity, yes it is right answer भाई, क्योंकि आप भी बताया था ना थोड़ी देर पहले कि भाई मोलरिटी जो होती है डिपेंड करती है टेम्परेचर पर। ऑप्शन नंबर सी देख लो एक बार, चलो मोल फ्रैक्शन पे कोई फैक्ट नहीं पड़ता, मास परसेंटेज पे कोई फैक्ट नहीं पड़ता, यानी decrease in molarity it is right answer, because आपकी जो मोलरिटी होती है डिपेंड्स किस पे करती है, डिपेंड टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर? आगे बढ़े, चले अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, colligative properties are those properties which depends upon. Colligative properties वो प्रॉपर्टीज होती हैं जो डिपेंड करती हैं भाई, किस पर डिपेंड करती है, थोड़ी देर पहले बताया था ना, number of particles of the solute. ऐसी प्रॉपर्टीज जो number of particles of solute पर डिपेंड करती हैं उन्हीं को क्या बोलते हैं, कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज कहते हैं। तो भाई यहां पर देखो, यहां पर कौन सा ऑप्शन है ऐसा, नेचर ऑफ द पार्टिकल नहीं बच्चों, शेप्स ऑफ भी यही, ये भी नहीं होगा, नेचर भी नहीं होगा, नेचर पर तो डिपेंड ही नहीं करता, नंबर ऑफ पार्टिकल्स ओनली, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए, molal elevation constant is also called H, ठीक है, ऑल्सो कॉल्ड एच, अभी थोड़ी देर पहले बताया था बेटा, मोलल एलिवेशन कांस्टेंट को क्या बोलते हैं भाई, इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट इसको कहा जाता है। अगर आपसे ये पूछे कि मोलल, अगर आपसे ये पूछ दे, ये तो मोलल एलिवेशन कांस्टेंट है, ठीक है, इसके बाद आएगा मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट, ठीक है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट आप पढ़ोगे ना तो वहां पर आएगा। तो मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट अगर आपसे पूछे तो आपको बोलना है क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, तब क्या होगा आंसर, क्रायोस्कोपिक होगा। उसको किससे नोट करते हैं, के एफ से। इसको किससे नोट करते हैं, के बी से। बस ये डिफरेंस होता है इन दोनों के बीच में। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है भाई, कोई भी टफ नहीं है ना, समझ में आ रहा है? चलिए बहुत अच्छी बात है। देखो भाई कुछ भी टफ नहीं है अगर आप अच्छे से देखोगे तो, ठीक है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एसर्शन रीजन क्वेश्चन है, ठीक है ना। एसर्शन रीजन बेस्ड जो क्वेश्चन है वो हम आपको अब कराने वाले हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन चेक करते हैं क्या है। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन एसर्शन में जो आपको स्टेटमेंट दिया है पहले उसको चेक करते हैं, ठीक है। तो क्या बोला गया है, increasing pressure on water decreases its freezing point. बिल्कुल सही बात है कि अगर आप प्रेशर को इंक्रीज करोगे तो वाटर का जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो डिक्रीज होता है, यानी एसर्शन में जो आपको स्टेटमेंट दिया गया है वो बिल्कुल सही है, ठीक है। चलो भाई अब रीजन में चेक करते हैं। Density of water is maximum at 273 kelvin, गलत है भाई, वन ग्राम पर एमएल वाटर की डेंसिटी होती है, आपको पता है। तो भाई ये मैक्सिमम का तो कोई हिसाब ही नहीं बनता है, समझ रहे हो ना। तो यानी रीजन में जो आपको स्टेटमेंट दिया गया है ये खुद में रॉन्ग है, ये खुद में रॉन्ग है ना, ठीक है। और अगर ये खुद में रॉन्ग है तो कौन सा आंसर हो जाएगा इसका? Option number C. Assertion is correct statement but reason is wrong statement हो जाएगा। क्लियर हो गया? चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। देखिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में स्टेट जो आपका एसर्शन है इसमें क्या स्टेटमेंट दिया गया है, ध्यान से पढ़िएगा, हाँ, तब चीजें समझ में आएँगी। Elevation in boiling point for two isotonic solution is same. बिल्कुल सही है भाई, आइसोटोनिक सॉल्यूशन जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर सेम होता है, अभी थोड़ी देर पहले बताया था। तो बोला है कि अगर दो आइसोटोनिक सॉल्यूशन अगर आपके पास हो और उनका जो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है क्या वो सेम होता है? ऑफकोर्स सेम होता है। ये सही स्टेटमेंट है, एसरेशन का जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल करेक्ट है भाई, ठीक है। चलो एक बार रीजन का भी स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। Boiling point depends upon the concentration of the solute, गलत है बच्चों, ठीक है ना, ये गलत है। यानी रीजन का जो आपको स्टेटमेंट दे रखा है वो अपने आप में रॉन्ग है। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? Option number C, assertion is correct statement but reason is wrong statement. तो इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन क्या होना चाहिए बेटा? देखो ये बॉइलिंग पॉइंट बोला है ना, तो करेक्ट एक्सप्लेनेशन इसका होना चाहिए एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट बोलना चाहिए इसको। क्या बोलना चाहिए भाई? एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट बोलेगा तब वो डिपेंड करता है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूट पे डिपेंड करता है। लेकिन इसने तो खाली बॉइलिंग पॉइंट बोला, एक बॉइलिंग पॉइंट है और एक एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है, दोनों में बेटा डिफरेंस होता है, समझ रहे हो ना, दोनों चीजें सेम नहीं है आपकी। क्लियर? तो बेटा इसका अगर ये रीजन में ये स्टेटमेंट देता ना तब ये सही हो जाता, लेकिन इसने तो सीधे बॉइलिंग पॉइंट बोल दिया है, इसीलिए ये रीजन में जो, जो खु-, जो खुद का इसका स्टेटमेंट है वो गलत है। और अगर रीजन का स्टेटमेंट गलत है तो कहाँ से वो एसर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन देगा? करेक्ट एक्सप्लेनेशन क्या है मैंने आपको बता दिया है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, एसर्शन का स्टेटमेंट देखिए, iodine is more soluble in CCl4 carbon tetrachloride than in water. बिल्कुल बेटा आयोडीन बोला है ना, आयोडीन क्या होता है भाई? CCl4 में आपका मोर सॉल्युबल होता है ना, ठीक है, more solute, more soluble in CCl4 than in water, ठीक है भाई। यानी अगर वाटर की बात करते हैं, अगर हम आयोडीन को सॉल्युबल करते हैं तो कार्बन टेट्राक्लोराइड में ज्यादा सॉल्युबल होता है इन कंपैरिजन ऑफ वाटर की। इसका यानी इसके अंदर जो आपका स्टेटमेंट दिया गया है खुद में सही है, ठीक है। अब रीजन की देखो, रीजन को चेक करो, इसमें क्या बोला है, non polar solute are more soluble, are more soluble in non polar solvent. बिल्कुल सही बात कही है भाई, क्योंकि आयोडीन क्या है भाई, नॉन पोलर है सर। आयोडीन क्या है बच्चों, नॉन पोलर है, और CCl4 भी आपके पास नॉन पोलर सॉल्वेंट होता है भाई, नॉन पोलर सॉल्वेंट होता है, जबकि H2O पोलर सॉल्वेंट होता है। समझ रहे हैं बात को? तो भाई जो आपका नॉन पोलर है नॉन पोलर में ही घुलेगा। एक प्रॉपर्टी यहां पर फॉलो होती है, like dissolve like, like dissolve like, यानी जो जैसा है वो वैसे में ही घुलेगा। जो पोलर है वो पोलर में डिसॉल्व होगा, अगर कोई नॉन पोलर है तो नॉन पोलर में डिसॉल्व होगा। बस यही रूल यहां पर फॉलो होगा। याद करिए जब मैं आपका सॉल्यूशन चैप्टर आपको पढ़ाया था तो शायद मैंने ये टॉपिक वहां पर आपको एक्सप्लेन किया था, ठीक है, कि लाइक डिसॉल्व लाइक। तो I2 क्या है? नॉन पोलर, किसमें ज्यादा डिसॉल्व होगा? नॉन पोलर। नॉन पोलर कौन सा है? कार्बन टेट्राक्लोराइड, ठीक है। अच्छा H2O क्या हो गया? नॉन पोलर नहीं है, दैट इज पोलर, तो इसमें ये डिसॉल्व नहीं होगा, कम डिसॉल्व होगा। क्लियर है? चलो भाई, यानी जो आपका रीजन में जो स्टेटमेंट दे रखा है वो खुद में भी सही है, प्लस वो आपका जो स्टेशन में स्टेटमेंट दिया है उसका भी सही जवाब देता है, उसका भी करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा कि assertion and reason both are correct statement and reason is the correct explanation for assertion. बिल्कुल सही जवाब है। क्लियर, समझ गए ना? चलिए भाई अगला क्वेश्चन चेक करें। चलो भाई इतने ही क्वेश्चन थे आपके, ठीक है। सारे के सारे mcq हमने आज के सेशन में कंप्लीट कर लिए, सारे के सारे mcq इंपॉर्टेंट थे और वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। तो आप लोग ज-, बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो भाई वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, पास में ही जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना है, ताकि आने वाले जितने भी हमारे न्यू वीडियोज हैं उनका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye to everyone, bye bye to all of you.